हेलो एवरीवन, आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं एसी पोस्ट पर जो विलेज इंटर्नशिप हुआ है 28 तारीख को और 29 तारीख को जो interview हुआ है उसके बारे में। और यह जो जानकारी है यह एक कैंडिडेट के द्वारा उपलब्ध कराया गया है, तो इसकी पूर्ण जानकारी को हम लोग देखेंगे इस वीडियो में। तो इस वीडियो को आप लोग अंत तक ज़रूर देखेंगे क्योंकि इसमें जितनी भी बात बताई गई है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो सबसे पहले हम लोग विलेज इंटर्नशिप को देखते हैं। विलेज इंटर्नशिप को हम लोगों ने पांच पार्ट में डिवाइड किया है। अब नंबर एक में देखिए, सबसे पहले वहाँ पे क्या हुआ, सबसे पहले पहुँचते ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाया गया जितने भी स्टूडेंट थे उनका। उसके बाद वहाँ पे एक परेशानी ये आ गई जो एक दो स्टूडेंट का एक दो डॉक्यूमेंट नहीं होने के कारण आ, उन लोग को जो है एक फॉर्म दिया गया, जिसमें फॉर्म फिल करवा के बोला गया जब आप ज्वाइन कीजिएगा वहाँ पे आपको ये डॉक्यूमेंट उपलब्ध कराना है। तो ये हो गई यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से संबंधित। और यहाँ पे प्रेजेंटेशन के बारे में जो जानकारी दी गई थी उसमें बताए थे जो 30 स्टूडेंट का जो वो पूरा ग्रुप था उसमें 27 स्टूडेंट जो थे वहाँ पे प्रेजेंट थे। तो ये हो गई आपका फर्स्ट में आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। अब हम लोग दूसरे नंबर को देखते हैं। अब दूसरे नंबर में क्या हुआ, इन सभी कैंडिडेट को एक हॉल में यहाँ पे जब बुलाया गया और यहाँ पे इन 27 जो स्टूडेंट थे उनको तीन ग्रुप में खड़ा कर दिया गया, ठीक है। तो यहाँ पे ये नौ नौ स्टूडेंट हो गए और इस नौ नौ स्टूडेंट को ए, बी और सी ग्रुप में डिवाइड कर दिया गया, ठीक। अब ए को ए वन और ए टू में डिवाइड कर दिया गया, बी को बी वन और बी टू में डिवाइड कर दिया गया, सी को सी वन और सी टू में डिवाइड कर दिया गया। तो यहाँ पे एक ग्रुप में चार स्टूडेंट और एक ग्रुप में पाँच स्टूडेंट, इस प्रकार से यहाँ पे ये छः ग्रुप बन गया। अब यहाँ पे इन छः ग्रुप में टोटल जो डिवाइड है इन सबको एक एक टॉपिक दिया गया। जैसे इनको जो मिला था सात निश्चय योजना का इनके ग्रुप को मिला था टॉपिक, और उसी प्रकार से किन्हीं को सेल्फ हेल्प ग्रुप, उसी प्रकार से छः जो भी छः ग्रुप है सबको अलग अलग टॉपिक दिया गया। अब यहाँ पे ये हो गई आपकी नंबर दो। अब यहाँ पे तीन नंबर में देखिए, तीन नंबर में हो, क्या होगा, अब यहाँ पे आप लोग को यहाँ से गाड़ी पर बैठाकर आपको विलेज में ले जाया जाएगा जहाँ पे आप लोग का इंटर्नशिप होने वाला है। अब विलेज में जो जीविका दीदी का समूह होता है वहाँ पे आप लोग को छोड़ दिया जाएगा ग्रुप बाय ग्रुप। छः ग्रुप है तो आपको छः जीविका समूह में अलग अलग छोड़ दिया जाएगा। अब वहाँ पे आप लोग को जो टॉपिक दिया गया है उस टॉपिक की जानकारी जो है जीविका दीदी से आपको लेना है। अब उस जीविका दीदी से आपको बात करनी पड़ेगी, जो ये जो हमको मान लीजिए आपको सात निश्चय योजना की जो टॉपिक मिला है उसके बारे में जीविका दीदी से आप बात करेंगे, उनसे पूछेंगे कि इससे क्या लाभ हो रहा है, इसे आगे किस प्रकार से बढ़ाया जाए, जो भी आपको उसमें जो लिखा होगा वो जो भी जानकारी आपको लिखना है, वो सब चीज़ आप उनसे पूछ सकते हैं। और उसके बाद जो भी निष्कर्ष निकलेगा उसको आपको उसमें लिखना पड़ेगा। उसके यहाँ पे जो आपके ग्रुप में चार मेंबर है, सभी लोग अलग-अलग अपना जीविका दीदी से बात करेंगे। एक एक जीविका दीदी के समूह में दस या पंद्रह लोग होते हैं, तो उनसे अपना बात करेंगे सब लोग अलग-अलग। यहाँ पे सब लोग को अपना अपना ही देखना पड़ेगा। और यहाँ पे आपको अगर कोई विशेष जानकारी लेनी हो तो आप यहाँ पे आप जीविका दीदी से जानकारी ले सकते हैं, जैसे अपने पोस्ट के बारे में जानकारी, चाहे जीविका किस प्रकार से काम कर, कोई भी आपके अंदर अगर कोई जिज्ञासा हो तो जीविका दीदी से आप पूछ सकते हैं, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आप जो भी आपके अंदर जिज्ञासा हो वो आप यहाँ पे पूछ सकते हैं। अब हो गई है आपकी डॉक्यूमेंट से संबंधित बात, जो आपको कैसे उसमें फिल करना है। अब चौथे नंबर में देखिए क्या होगा। चौथे नंबर में जो है आप जो डॉक्यूमेंट तैयार कीजिएगा उस डॉक्यूमेंट को आपको सबमिट करना है। अब यहाँ पे शाम में सब जितने भी ग्रुप हैं वो एक जगह एकत्रित होंगे और वहाँ पे आपके एक एक हेड होंगे, वहाँ उनको ये डॉक्यूमेंट जो है आपको सबमिट कर देना है। तो यहाँ पे ये आपकी हो गई चार नंबर। और अब पाँचवें नंबर में, अब यहाँ पे पाँचवें नंबर में आप शाम के समय वहाँ पे तो रुकने का व्यवस्था जीविका दीदी द्वारा किया गया। अब सुबह में अब आपको वहाँ से फिर गाड़ी पे पिकअप करके आपको जहाँ पे interview होने वाला है वहाँ पे आपको ले जाया जाएगा, वहाँ पे आपका interview होगा। अब हम लोग बात करते हैं interview का, जो interview किस प्रकार से हुआ और क्या-क्या पूछा गया, क्या-क्या सावधानी बरतनी होती है, तो इस सब के बारे में भी हम लोग बात करते हैं। अब यहाँ पे जो interview के बारे में इन्होंने जानकारी दी है, जो interview जो है पूरी तरह से प्रोफेशनल लिया जा रहा है, जिस प्रकार से बैंक में interview लिया जाता है उस प्रकार से लिया जा रहा है। तो इनसे जो क्वेश्चन पूछा गया, सीधे सीधे इनके ग्रेजुएशन से क्वेश्चन पूछ लिया गया। फर्स्ट क्वेश्चन में ही पूछा गया जो आपने जिस विषय के साथ ग्रेजुएशन किए हैं उससे जो है जीविका को क्या लाभ होगा। तो यहाँ पे ये डायरेक्ट क्वेश्चन इनसे पूछा गया और ग्रेजुएशन से ही इनसे दो तीन क्वेश्चन पूछ लिया गया। उनके ग्रेजुएशन और उनके मेन सब्जेक्ट से ही दो तीन क्वेश्चन लगातार पूछ लिया गया। और वहाँ पे उनसे फिर जीविका के बारे में एक दो क्वेश्चन पूछा गया और उसके बाद उनके रिज्यूम में जो दिए हुए थे वहाँ से उनसे तीन चार क्वेश्चन पूछ लिया गया उनसे रिलेटेड ही। तो इस प्रकार से जो है interview का जो क्वेश्चन होता है वो वहाँ पे पूछने वाले के ऊपर डिपेंड करता है जो कहाँ से क्या चीज़ पूछ ले। इसके लिए स्पेशल कोई आपको कुछ दे नहीं सकता है, लेकिन आपको तो अपने से इसके बारे में जानकारी इकट्ठा करना पड़ेगा। जो इन्होंने अपने हिसाब से जो भी बताया हमको, वो आपको जानकारी दे रहे हैं। तो यहाँ पे ग्रेजुएशन से डायरेक्ट ही क्वेश्चन पूछा जा रहा है और यहाँ पे तो फिर एक्सपीरियंस भी है। और एक और बात उन्होंने बताई, जो आपने रिज्यूम जो दिया था और रिज्यूम में जो भी मेंशन किए हैं उसकी जानकारी तो आपके पास होनी ही चाहिए। वहाँ से भी आपका क्वेश्चन सीधे सीधे पूछ लिया जा रहा है। जैसे हॉबी में क्या दिए हैं, उसके बाद आप एक्स्ट्रा और कोई नॉलेज दिए हैं तो वहाँ से आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जा रहा है। तो ये सब जो जानकारी दी गई, ये interview से संबंधित जानकारी इन्होंने दी। अब हम बताते हैं जो interview में आपको क्या-क्या चीज़ से बचना है। तो interview में जो है आपका तो फॉर्मल ड्रेस ये तो नेसेसरी है। अब यहाँ पे जो है आप इंटरव्यूअर से किसी बात पे उलझेंगे नहीं। मान लीजिए उन्होंने कोई भी चीज़ पूछा, अगर आता है तो सही, नहीं आता है तो सॉरी सर, सीधा सीधा। और जो भी जवाब देंगे सिंपल जवाब देंगे, उसमें से क्वेश्चन एराइज ना हो ऐसा आंसर देंगे। ऐसा ना हो जो उन्होंने कुछ पूछा और आपने कुछ आंसर दे दिया, तो इस सबसे भी बचेंगे। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, आई टू आई कांटेक्ट बहुत ज़रूरी है। अगर वो कोई क्वेश्चन पूछ रहे हैं आपसे, अगर कोई सवाल पूछ रहे हैं तो उसका जवाब जो है आई टू आई कांटेक्ट होना चाहिए। ऐसा ना हो जो वो बोल रहे हैं क्वेश्चन और आप कहीं और देख रहे हैं, और आप जब आंसर दे रहे हैं तो आप कहीं और देख कर आंसर दे रहे हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। ये सब चीज़ को पूरी तरह से समझ लेंगे, क्योंकि ये interview है, मजाक नहीं चल रहा है। क्योंकि interview में जो बताया गया है, जो इसमें बहुत ही प्रोफेशनल तरीके से interview लिया जा रहा है। तो ये थी इम्पोर्टेंट जानकारी जो हम लोग इस वीडियो में लेकर आए हैं। जिनका भी नेक्स्ट interview होने वाला है AC के लिए, वो लोग अच्छे से ध्यान रखेंगे इन सब बातों को। और आपका जो है यहाँ पे जो ग्रेजुएशन है, एक्सपीरियंस है, इन सब चीज़ों का आप, और यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो बिहार का जो भी योजना है उसको भी आप लोग ज़रूर देखेंगे, क्योंकि योजना से संबंधित क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। जैसे कोई भी योजना हो तो उसे डायरेक्ट आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा जी इससे जीविका में क्या बेनिफिट हो सकता है, तो उसको भी देख लीजिएगा एक बार। अभी है आपके पास समय तो थोड़ा सा यूज कर सकते हैं। और यहाँ पे आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी है तो इसको भी आप लोग देख लेंगे, क्योंकि रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आपकी इम्पोर्टेंट है। और आपके पोस्ट के बारे में तो आप वहाँ जीविका दीदी से बात करेंगे ही। और interview जब आपका पूरा हो जाएगा, interview का जो प्रोसेस है वो पूरा क्लियर हो जाएगा, उसके बाद आप लोग घर जाने के लिए तैयार हैं, उसके बाद आप लोग घर जा सकते हैं। और एक इम्पोर्टेंट बात, ये जो आप लोग को ब्लॉक से आपको विलेज में जो ले जाया जाएगा जिस भी वाहन से, वो आपको BRLPS उपलब्ध कराएगा। और वहाँ पे जो आप लोग का खाने का व्यवस्था होगा वो भी आप लोग को BRLPS ही उपलब्ध कराएगा। वो आप लोग से वहाँ पे पूछा जाएगा जो आप लोग क्या खाएंगे, वो आप लोग का पैक होके आ जाएगा खाना आप लोग के लिए। तो ये भी फैसिलिटी आप लोग को वहाँ पे दिया जा रहा है।
तो ये सब जानकारी जो है, जो दिया गया है एक स्टूडेंट के द्वारा, जो हम लोग आपको यहाँ पे उपलब्ध कराए हैं इस वीडियो के माध्यम से। तो ये सब थी इम्पोर्टेंट जानकारी जो हम लोग इस वीडियो में लेकर आए हैं। तो हम आशा करते हैं इससे आपको कुछ हेल्प मिल गया होगा। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।